Hello friends, welcome back to RealQuickAnalysis channel. चलिए जल्दी से बात करते हैं अब हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis की। दोस्तों, आज इस वीडियो की शुरुआत में हम आपको बताना चाहते हैं कि 28 जुलाई को हमने अपने free Telegram channel ETF Knowledge Show पर कवर किया था हिंदुस्तान यूनिलीवर का शेयर। तब यह 2300 के लेवल की खाक छान रहा था। भाव ताव एक तरफ, आप अपने बाथरूम से लेकर किचन तक देख लीजिए भाई साहब, आपको हिंदुस्तान यूनिलीवर का कोई ना कोई प्रोडक्ट तो मिल ही जाएगा। लेकिन काली अंधियारी रात के बाद ही तो पौ फटती है। कुछ ही दिनों में जब हिंदुस्तान यूनिलीवर के घोड़े ने रफ्तार पकड़ी तो आज देखिए यह शान से 2800 के भाव पर खड़ा है। मतलब एक महीने से थोड़े से अधिक समय के दौरान इसने 20% का प्रॉफिट रिकॉर्ड कर लिया है। हमारे कई दर्शकों ने इस घुड़सवारी में पैसा भी कमाया है। और तो और प्रॉफिट की प्रयोगशाला में हमने कमजोरी का संकेत दिखते ही इसे कवर भी किया था। इस प्रकार ऊपर के लेवल पर रिस्क मैनेजमेंट और प्रॉफिट प्रोटेक्शन भी हो चुका है। मतलब वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी के हिसाब से अब हम आगे की उछाल अथवा गिरावट दोनों के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। बोले तो निश्चिंत निवेशक हैं हम, और वैसे भी टेंशन लेने का काम तो ट्रेडर का होता है। एनीवे, क्वालिटी के ऐसे ही कमाल से आपके ऊपर भी पैसों की बारिश हो सके और आप अपने दम पर इस प्रकार के मौके पकड़ पाएं, इसलिए तो दोस्तों हमने बनाया है आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। जी हाँ दोस्तों, हमारी लागत के महज एक हजार रुपए पे करके आप इस बेहद आसान और व्यापक कोर्स का लाभ उठाइए, आप निराश नहीं होंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं आज के तोड़-फोड़ टॉपिक की। अभी कुछ ही महीनों पहले की तो बात है, जैसे ही मोदी सरकार ने पत्थर पर लकीर खींच दी कि अब तो भारतीयों का डेटा भारत में ही स्टोर एंड प्रोसेस किया जाएगा, फिर क्या था, यूरोप से लेकर अमेरिका तक बड़ी-बड़ी कंपनियों ने चिल्ला चोट करना चालू कर दिया। रुदाली की तरह रो तो ये लोग ऐसे रहे थे मानो कि भारत ने इनसे अमेरिकी और यूरोपियन लोगों का डाटा भारत में स्टोर करने की बात कह दी हो। लेकिन जिस बात का जिक्र सारे फसाने में ना था, वही बात इन लोगों को नागवार गुजरी। सवाल डेटा का था ही नहीं भाई जी, सवाल था संपत्ति का। जब मीडिया में भारतीयों के डेटा के ऊपर भारत की संप्रभुता का विवाद उबल रहा था, तभी नए नियमों का पालन न करने पर भारत ने अमेरिका की डेबिट और क्रेडिट कार्ड जारी करने वाली कंपनी मास्टर कार्ड के नए कार्ड को सस्पेंड कर दिया। वो कहते हैं ना कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। इसी बीच मीडिया को भी समझ आ गया कि गीदड़ चाहे कितना ही गला फाड़ ले, वह शेर नहीं बन सकता। धीरे-धीरे कंपनियों ने लाइन पर आना चालू कर दिया और अचानक से भारत में डेटा सेंटर सेटअप करने के लिए सबके पर्स से पैसे निकलने लगे। चलो डेटा सेंटर तो सेटअप हो जाएंगे, लेकिन उनमें लगने वाले हाई परफॉर्मेंस सर्वर और वर्क स्टेशन कहां से आएंगे? फिर वही बात, अब यह तो होना नहीं चाहिए कि डेटा सेंटर लगे भारत में, लेकिन उसमें काम करने वाले सर्वर और work station made in China हो।
तो इस सवाल का जवाब दिया ताइवान की कंपनी एसर ने। जी हाँ दोस्तों, भारत में अभी तक पर्सनल लैपटॉप और टैबलेट बनाने वाली कंपनी एसर ने लगा दिया है मौके पर छक्का। रोने बिलखने के बजाय उसको समझ में आ गया कि मजबूती ही मोदी जी की पहचान है, इसलिए चुपचाप एसर ने भारत में हाई परफॉर्मेंस सर्वर और वर्क स्टेशन का प्रोडक्शन चालू भी कर दिया है। हाँ जी भाई साहब, आपने बिल्कुल सही सुना है, यह होगा तो वो हो जाएगा। हम ऐसे ख्याली पुलाव नहीं पका रहे हैं इस वीडियो में। यहाँ पर आपका सवाल सही हो सकता है कि इन वर्क स्टेशन और सर्वर में कितने लोकल कंपोनेंट लगे होंगे, कहीं कंपोनेंट हम चीन से इंपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम आधे खाली गिलास के बजाय आधा भरा गिलास देखना पसंद करेंगे। अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो शुरुआत में चीन ने भी अमेरिका के लिए जूते चप्पल सिलने का काम ही चालू किया था। धीरे धीरे असेंबली से लेकर अब वह हाईटेक प्रोडक्शन तक की फील्ड में आ गया है। कहने का मतलब है कि एक दिन में तो जनाब जंगल तक खड़ा नहीं होता है, सब होगा, बस आप धैर्य रखिए और मोदी जी का साथ दीजिए। फिर भी यदि कहीं आपको मोदी जी को गाली देने का मन हो तो जरा यह भी सोच लीजिएगा कि आज अफगानिस्तान से भागकर तो आ गए भारत में, लेकिन कल भारत से भागकर कहाँ जाओगे आप। नाम के साथ साथ बड़े गर्व से जाति भी बताते हैं हम सभी। कान खोलकर सुन लीजिए, आज हमारी कोई भी जाति हो, आतंकवादियों की नजर में हम सभी सिर्फ और सिर्फ काफिर हैं।
सो, ये था हमारा आज का एनालिसिस। हमेशा की तरह अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही चैनल से जुड़े रहने के लिए और ऐसे ही एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thanks for watching this video friends.